का स्पेशल एडिशन Thok Ke Puchenge लेकर मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पिछले पांच दिनों से Janta TV हरियाणा प्रदेश में कई जगह हो रहे अवैध खनन और ओवरलोडिंग की पड़ताल कर रहा है। हमारी पड़ताल के दौरान कई जगह अवैध खनन होता भी दिखा तो कई जगह ओवरलोडिंग ने लोगों की नाक में दम कर रखा है। अवैध खनन और ओवरलोडिंग की इस पड़ताल के पीछे हमारा मकसद बिल्कुल साफ था कि हम आपको जमीनी हकीकत बताएं कि कैसे खनन माफिया नदियों का सीना छलनी कर रहे हैं और कैसे ओवरलोडिंग माफिया लोगों के लिए खतरा बने हुए हैं। कई दिनों से हम लगातार आपको फरीदाबाद, नांगल चौधरी, यमुनानगर के साढ़ौरा, रादौर समेत तमाम जगहों पर हो रहे अवैध खनन और ओवरलोडिंग की ग्राउंड रिपोर्ट दिखा चुके हैं। लेकिन अब बारी आपकी है, आज आपको अपनी आवाज को बुलंद करना है। अगर आपके इलाके में भी अवैध खनन हो रहा है और आप भी ओवरलोडिंग से बेहद परेशान हैं तो आप हमें कॉल करें। क्या है आपके इलाके का हाल, ये आप हमें बताइए और जिम्मेदारों से ठोक के पूछिए अपने सवाल। हमारा नंबर है zero double one four three two one four three two one. इस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी कोशिश होगी कि हम इस दौरान संबंधित विभाग के अधिकारियों से भी बातचीत करें और आपकी समस्याओं को उनके सामने जरूर रखेंगे। कुछ राजनीतिक रहनुमाओं से भी हमारे सवाल और जवाब भी होंगे। तो प्रदेश के कई इलाकों में हो रहे अवैध खनन और ओवरलोडिंग को लेकर लगातार हम आपको दिखा रहे हैं पिछले पांच दिनों से कि किस तरीके से अवैध खनन और ओवरलोडिंग लोगों के लिए परेशानी का सबब बनते जा रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि सब जगह ऐसे हालात हैं, लेकिन हाँ, कुछ जगह हालात बहुत ज्यादा खराब हमें हमारी पड़ताल के दौरान दिखाई पड़े हैं और इसी को लेकर हमारे संवाददाता पवन सिवर ने खास बातचीत की है खनन मंत्री MoolchandSharma से। उन्होंने उनके सामने बताया, उन्होंने उनके सामने रखा और उन्हें बताया कि किस तरीके से कई इलाके ऐसे हैं जहां पर खनन माफिया मनमर्जी कर रहे हैं, मनमानी कर रहे हैं, ओवरलोडिंग लोगों के लिए सिरदर्द बनी हुई है, लोग अपने घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। ये बातचीत देखिए MoolchandSharma खनन मंत्री से हमारे संवाददाता पवन सिंवर की ये एक्सक्लूसिव बातचीत।
Janta TV जनहित के मुद्दे पर हर रोज ठोक के पूछे का कार्यक्रम चला रहा है और इस कार्यक्रम के जरिए प्रदेश में अलग-अलग जगहों पर जो समस्याएं हैं वो हम सामने रखते हैं। मेरे साथ हरियाणा के कैबिनेट मंत्री MoolchandSharma हैं। सर, लगातार Janta TV एक मुहिम चला रहा है और Thok Ke Puchenge के नाम से कार्यक्रम है। लोगों के बीच में जाते हैं, जो समस्या है उसको सरकार तक लेकर आते हैं। आप इस कार्यक्रम को कैसे देखते हैं?
ये जो Janta TV है, जनता की आवाज़ है, गरीब मजदूर व्यापारी कर्मचारी उनकी समस्याएं होती है, उसकी आवाज़ को बार बार उठाना, कई बार सरकार से कई बात नहीं हो पाती, जो आपके चैनल के माध्यम से आम आदमी की समस्या का समाधान होता है। और चैनल जो आपका चैनल है Janta TV, इससे कई बार आदमी की आवाज़ अधिकारी तक नहीं पहुंच पाती, आपके माध्यम से पहुंचती है। और बहुत से ऐसे कार्य हैं जो आपके माध्यम से सरकार पूरा करती है। और मैं Janta TV को बधाई देता हूं कि इस तरह से आम आदमी की जो आवाज़ बन के जो अपने चैनल पर उठाते हैं, ये सबसे बड़ा काम है जो आम आदमी की आवाज़ सुनी जाए।
जी मंत्री जी, आपके पास खनन विभाग है और पिछले एक हफ्ते से हमने लगातार खनन से जुड़े जो मामले हैं वो जनता के सामने रखे हैं। खनन विभाग आपके पास है, इस नाते आपने सर क्या क्या कदम उठाए हैं ताकि अवैध खनन रुके और तमाम तरह के जो पहले अनियमितताएं होती रही उन पर लगाम लगे?
पहले जो खनन होते रहे उससे पहले की अपेक्षा बहुत से जो खनन है उसको अवैध है उसको रोकने का काम करा है। कई माइनिंग सस्पेंड करी है, कई टर्मिनेट करी हैं, उनको लगाम में जो बिना बिलिंग के होते हैं बिलिंग का की कार्रवाई जारी रखी है। तो मैं तो एक ही बात कहूँगा कि जितने भी जितने भी इस तरह के कार्य हैं उन सबको हमने लगाम लगाई है। और पिछले से दो हज़ार उन्नीस उन्नीस बीस से और बीस इक्कीस का रेवेन्यू जो छः महीने का है पिछले साल से ज़्यादा है, जिससे पाँच करोड़ फालतू है। पहले तीन सौ तैंतीस करोड़ था, आज बीस इक्कीस का तीन करोड़ अड़तीस लाख, तीन सौ अड़तीस करोड़।
जी मंत्री जी, ये आपने एक अलग से फोर्स भी आपके खनन विभाग में आपने बनाने का फैसला किया था जो केवल उसके ऊपर फोकस होकर अवैध माइनिंग के ऊपर निरीक्षण करे और इस तरह के जो मामले सामने आते हैं उन पर आप कंट्रोल कर सके। इसके लिए आपने एक अलग से फोर्स बनाने का, पुलिस रखने का फैसला किया था, उस पर काम हुआ?
नहीं, इस तरह की टीम जो भी है, मान लो आ, किसी चीज़ की निगरानी के ऊपर निगरानी रखना, निगरानी पर निगरानी रखना, कोई माने निगरानी हम ही कर पाएंगे, उसकी भी निगरानी करने की भी जरूरत है, निगरानी करने वालों की भी निगरानी करने की जरूरत है। इस तरह की मुख्यमंत्री से बात करके इस तरह की तैयारी रखेंगे जो उनकी निगरानी रखे, तो इस तरह की टीम बनाएंगे जो चाहे ट्रांसपोर्ट की बात है या माइनिंग की बात है या दूसरे इस तरह की जरूर बनाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो ये हरियाणा के परिवहन और खनन मंत्री MoolchandSharma हमारे साथ थे। MoolchandSharma ने कहा है कि खनन विभाग में जो अनियमितताएं थी उनको रोकने को लेकर तमाम कदम उठाए गए हैं और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि जो निगरानी करते हैं उनकी भी निगरानी हो, इस तरीके की व्यवस्था बने, इसको लेकर सरकार और उनका विभाग जो है वो विचार कर रहे हैं।
तो खनन मंत्री को आपने सुना, खनन मंत्री का साफ तौर पर कहना है कि किसी भी सूरत में अगर कहीं पर भी इलीगल माइनिंग हो रही है तो उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि ओवरलोडिंग को लेकर भी आ, ऐसी खबरें लगातार सामने आती रहती हैं और उसको लेकर भी हम सख्त रुख अपनाए हुए हैं। अगर किसी तरह की कोई समस्या है भी तो उसको बहुत जल्द दुरुस्त किया जाएगा। ये बात यहां पर कहते हुए खनन मंत्री मूलचंद शर्मा। तो प्रदेश के कई इलाकों में हो रहे अवैध खनन को लेकर, ओवरलोडिंग को लेकर हम ये मुहिम चला रहे थे। पिछले पांच दिन से लगातार ये मुहिम आप हमारे साथ देख भी रहे थे, लेकिन खनन मंत्री ने भी इस बात को सराहा है। हम कुछ तस्वीरें आपको दिखाते हैं और किस तरीके से खनन मंत्री भी Janta TV की ये जो मुहिम है इसको, इस पर वो पैनी नज़र बनाए हुए थे, किस तरीके से वो भी हमारी पड़ताल को देख रहे थे और उसके बाद उन्हें भी लगा कि हाँ, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत गड़बड़ ज़रूर है और उसको भी दुरुस्त करने का वादा उन्होंने किया है। उन्होंने कहा है कि Janta TV ने जो मुहिम चलाई है उस मुहिम को हम सराहते हैं। Janta TV लगातार ऐसे कदम, ऐसी जो पहल है वो इससे पहले भी करता रहा है, जो बेहद सराहनीय है। और उनका ये कहना है कि अगर कहीं पर भी किसी तरह की ऐसी कोई खामी पाई जाती है तो उसको बहुत जल्द दुरुस्त भी किया जाएगा। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से खनन मंत्री मूलचंद शर्मा भी इसलिए सराह रहे हैं Janta TV की इस पहल को, क्योंकि वो खुद भी इस पर पैनी नज़र बनाए हुए थे और उन्होंने भी इसे बारीकी से समझा है, देखा है और उन्हें लगा कि अगर कहीं पर कुछ भी थोड़ा बहुत गड़बड़ भी है तो उसको बहुत जल्द दुरुस्त भी किया जाएगा। तो आप भी अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं, आप भी हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है zero double one four three two one four three two one, ये हमारा नंबर है। इस नंबर को आप डायल करिए और उसके बाद सीधी बातचीत आप हमसे कर पाएंगे। आप अपने इलाके का हाल हमें बताइए, क्या आपके इलाके में भी अवैध खनन हो रहा है? क्या आप भी ओवरलोडिंग से परेशान हैं? ओवरलोडिंग और अवैध खनन क्या आपके इलाके को भी बर्बाद कर रहा है? क्या आप भी इससे इतने आजिज़ आ चुके हैं कि कोई भी आपकी सुनने को तैयार नहीं है? हम आपकी बात को सरकार के जो नुमाइंदे हैं उनसे लगातार पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि समस्या का समाधान हो ताकि अवैध खनन और ओवरलोडिंग से आपको निजात मिले। तो आज आपकी बारी है, हमने मुहिम चलाई, लेकिन आज आपको हमने मौका दिया है कि आप भी अपनी आवाज़ को बुलंद करें, आप अपनी बात रखें, आप हमें कॉल करें। नंबर एक बार फिर से आपको हम बताते हैं, zero double one four three two one four three two one, ये हमारा नंबर है और इस नंबर को डायल करके आप सीधी बातचीत हमसे कर सकते हैं। आप अपनी बात को रख सकते हैं, अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं। ये मौका इसलिए हम आपको देते हैं ताकि ये पता चल सके प्रदेश की जनता को भी या जो नुमाइंदे हैं सरकारी उनको भी पता चल, चल सके, जो स्थानीय प्रशासन है वो भी ये जान, जान सके कि कहाँ पर किस तरीके से क्या समस्या आ रही है, किस तरीके से ये अवैध खनन हो रहा है, किस तरीके से ओवरलोडिंग हो रही है और माफिया आए दिन अपने कामों को अंजाम दे रहे हैं। दिन हो चाहे रात, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो जब चाहे जैसे चाहे वो खनन करते हैं। ओवरलोडिंग जो है सड़कों पर देखने को मिलती है और इससे आए दिन हादसे होते भी रहते हैं और हादसे का डर तो हमेशा बना ही रहता है। और यही वजह है कि हम चाहते हैं कि आप भी अपनी आवाज़ को बुलंद करिए। Zero double one four three two one four three two one इस नंबर पर आप हमें कॉल करिए और कॉल करने के बाद आप हमें बताइए कि क्या आपके इलाके में भी अवैध खनन हो रहा है, या आपके इलाके में भी ओवरलोडिंग हो रही है? और क्या आप इन दोनों गंभीर समस्याओं से बहुत ज़्यादा परेशान हैं? और अगर ऐसा है या नहीं भी है, अगर आपको लगता है कि आपके इलाके में सब कुछ ठीक है, आपके इलाके में अगर खनन हो भी रहा है तो वो वैध तरीके से किया जा रहा है, वो सरकार की परमिशन के बाद किया जा रहा है। क्योंकि इससे पहले भी आपको याद होगा कि खनन मंत्री का हमने इंटरव्यू किया था तो उन्होंने साफ शब्दों में इस बात को कहा था कि ये ऐसा नहीं है कि सब जगह अवैध खनन हो रहा है, कहीं बहुत बहुत जगह ऐसी है जहां पर वैध तरीके से खनन किया जा रहा है, परमिशन के बाद खनन किया जा रहा है और इससे सरकार को करोड़ों रुपए का राजस्व भी आता है, करोड़ों रुपए का राजस्व सरकार को हासिल होता है। तो उनका यह कहना था कि हाँ, अगर कहीं थोड़ी बहुत गड़बड़ी है, कहीं भी कुछ परेशानी है, जिसमें उन्होंने फरीदाबाद की अरावली की जो पहाड़ियां हैं उसको लेकर भी उन्होंने कहा था कि वहां थोड़ी बहुत समस्या जरूर है, उसको हम बहुत जल्द दुरुस्त करेंगे। इससे पहले आपको याद होगा Janta TV की ओर से जो मुहिम चलाई गई थी, हमने आपको सनौली के बारे में दिखाया था कि सनौली में किस तरीके से अवैध खनन किया जा रहा है, किस तरीके से वहां पर यमुना नदी का जो सीना है उसको छलनी किया जा रहा है। और उसके तुरंत बाद आपने देखा होगा कि एनजीटी की टीम कल वहां पर पहुंची और एनजीटी की टीम ने और भी कई इलाकों का दौरा किया। लेकिन दिक्कत यह आ जाती है कि लोकल प्रशासन जो है, जब एनजीटी की टीम पहुंचती है तो लोकल प्रशासन की ओर से उनको ठीक से गाइड नहीं किया जाता है। जो लोग हैं, स्थानीय निवासी हैं, वो भी ये बात कहते हैं, बहुत सारे लोग ये कह चुके कहते हैं कि जो अगर एनजीटी को ठीक से गाइड किया जाए, लोकल प्रशासन उनको गाइड नहीं करता, उनको गुमराह करने की कोशिश करता है और इस वजह से चीज़ें जो हैं वो पकड़ में ठीक से नहीं आ पाती हैं। लेकिन आज आपकी बारी है, आज आपको कॉल करनी है और कॉल करके आपको अपनी आवाज़ को बुलंद करना है, अपनी बात को रखना है और आपको हमें बताना है कि अवैध खनन और ओवरलोडिंग किस तरीके से आपके लिए सिरदर्द बनी हुई है। हमने कई तस्वीरें ऐसी भी दिखाई जहां पर जब स्थानीय प्रशासन की ओर से किसी तरह का कोई संज्ञान उस पर नहीं लिया गया, लोगों ने शिकायत की, उसके बावजूद भी उस पर संज्ञान नहीं हुआ, तो लोग सड़कों पर आ गए। सड़कों पर आकर लोगों ने अपनी आवाज़ को बुलंद किया, स्थानीय प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की और उन्होंने मांग की कि बहुत जल्द इस अवैध खनन और ओवरलोडिंग को बंद किया जाए, इस पर लगाम लगाई जाए। अगर ऐसा नहीं होता है तो वो उग्र आंदोलन करने के लिए भी मजबूर होंगे। ये तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई। तो हम अब तक आपको फरीदाबाद का, नांगल चौधरी का, यमुनानगर के साडोरा, रादौर और भी कई ऐसे इलाके हैं, कई ऐसी जगह हैं, सनौली, जहां की हम अवैध खनन और ओवरलोडिंग को लेकर खबरें दिखा चुके हैं। ये मुहिम पिछले पाँच दिन से हम लगातार चला रहे हैं और इसके पीछे मकसद बिल्कुल हमारा साफ है कि अगर प्रदेश में कहीं भी अवैध खनन हो रहा है, अगर कहीं भी ओवरलोडिंग हो रही है, तो उससे आपको निजात मिले, आपकी समस्या का समाधान हो, आपको परेशानी ना हो। और जो जिम्मेदार लोग हैं, जो संबंधित विभाग के जो अधिकारी हैं, वो भी वो भी अपनी जिम्मेदारी को ठीक से समझें और उसके हिसाब से कदम भी उठाए जाएं ताकि आपको परेशानी ना हो, क्योंकि Janta TV आपकी आवाज़ है, आपकी ताकत है।
और इसीलिए लगातार हम ऐसे मुद्दों को उठाने की कोशिश करते हैं जिनका सीधा सरोकार आपसे है, जो मुद्दे आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। और इसी वजह से Janta TV हमेशा कोशिश करता है कि जनता के सरोकार से, जनता से सरोकार रखने वाले मुद्दों को हम उठाएं, ताकि अगर कहीं किसी तरह की कोई समस्या है तो उसको दुरुस्त किया जाए। और हमारे साथ आज आप भी अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं, आप भी अपनी बात को रख सकते हैं। नंबर एक बार फिर से आपको हम बता देते हैं, हालांकि ये नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन के ऊपर भी चल रहा है और वहां से देखने के बाद भी हमें आप कॉल कर सकते हैं। Zero double one four three two one four three two one ये हमारा नंबर है। इस नंबर को आप डायल करेंगे, सीधी बातचीत आप हमसे कर पाएंगे और उसके बाद आप अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं। आपके मन में अगर कोई सवाल भी चल रहा है तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। जो जनता के नुमाइंदे हैं उनके सामने अपनी बात को, अपनी मांग को आप रख सकते हैं। महेंद्रगढ़ से आ, मुकेश कुमार हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे दर्शक। आ, मुकेश जी, क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं चाह रहा था सर, ये नारनौल से महेंद्रगढ़ होते जो तोशाम को जो रोड जाता है, इससे ओवरलोडिंग इतनी ज्यादा हो रही है, बहुत ज्यादा, बहुत ही खतरा रहता है।
जी। हम्म।
और कई बार तो अभी जो रेलवे लाइन सतनाली की जो रेलवे लाइन के जो ओवर ब्रिज है उसका उसके तो ये जो साइड में लगे हुए रहते हैं ना ओवरलोडिंग रोकने के लिए, वो भी तोड़ दिए इन्होंने डंपर वालों ने।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो ये डंपर वालों डंपर डंपर में इतना ओवरलोडिंग चल रहा है कि बहुत ज्यादा खतरा रहता है। कई बार पत्थर साइड से गिर भी जाते हैं
हम्म।
और ये गाड़ियां बीच में भी खड़ी रहती हैं, लेकिन इनको कोई वो नहीं है। सुबह सुबह या दोपहर को एकदम लगातार निकलते हैं ये लोग, एक साथ निकलते हैं।
जी।
इनकी गाड़ियां रहती हैं, आगे इनकी स्कॉर्पियो या मोटरसाइकिल चलती है, आगे का बताते रहते हैं आरटीओ है कि नहीं है, और पीछे से ये गाड़ियां चलती रहती हैं, लगातार चलती रहती हैं, दूसरे को किसी को निकलने भी नहीं देते हैं।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका मुकेश जी। तो मुकेश कुमार हमारे दर्शक महेंद्रगढ़ से, उनका कहना है कि महेंद्रगढ़ जिले में भी ये समस्या बनी हुई है, ओवरलोडिंग यहाँ भी परेशानी का सबब बनी हुई है और जो डंपर हैं उनकी वजह से कई बार हादसे भी होते रहते हैं, पत्थर नीचे गिरते हैं, उससे भी हादसे का डर हमेशा बना रहता है। लेकिन आपके इलाके में भी क्या इस तरह की कोई समस्या है? क्या आपके इलाके में भी अवैध खनन हो रहा है? क्या आप भी ओवरलोडिंग से आज ही आ चुके हैं? तो आप हमें कॉल करिए, आपकी कॉल का भी हम इंतजार कर रहे हैं। आपको अपनी आवाज़ उठाने का आज मौका मिला है तो आप अपनी आवाज़ को ज़रूर उठाएं, क्योंकि आपकी आवाज़ हम बनने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे ज़रिए आप अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकें, आप अपनी आवाज़ को आगे जो जो जनता के रहनुमा हैं, जो आपके नुमाइंदे हैं, उनके सामने आप अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकें, उनके उस उनके सामने आप अपनी मांग को रख सकें। तो महेंद्रगढ़ ज़िले में ये समस्या है। मुकेश कुमार हमारे साथ हमारे एक जो दर्शक मौजूद थे अभी, वो ये बता रहे थे। लेकिन क्या आपके इलाके में भी ये हो रहा है? क्या अवैध खनन ओवरलोडिंग आपके यहाँ भी हो रही है? तो ये भी आप हमें बता सकते हैं। आप हमें कॉल करिए, आपकी कॉल का लगातार हम इंतजार कर रहे हैं।
तो आप हमें कॉल करिए, आपका कॉल का हम इंतजार कर रहे हैं। एक बार फिर से आपको हम बता दें, zero double one four three two one four three two one ये हमारा नंबर है। इस नंबर पर आप हमें कॉल करें और कॉल करके आप अपनी बात को रखें, अपनी आवाज़ को बुलंद करें, क्योंकि देखिए हमने मुहिम चलाई और हम ये चाहते हैं कि ये हमारी जो मुहिम है ये रंग लाए, आपको भी इसका फ़ायदा हो, आपके इलाके में अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो उस पर लगाम लगे। और इसीलिए हमने सीधा खनन मंत्री से बात की, यानी कि ओवरलोडिंग और खनन माफियाओं को लेकर हमने खनन मंत्री से बात की है। खनन मंत्री MoolchandSharma से हमारे संवाददाता पवन सिवर उनके पास गए, उनसे बातचीत की, उनका इंटरव्यू किया और उन्होंने बताया कि देखिए ऐसे ऐसे कई इलाकों में अवैध खनन और ओवरलोडिंग की शिकायतें लगातार सामने आ रही हैं, आप इस पर क्या कहेंगे और ये समस्या जो बनी हुई है इस पर कब तक लगाम लगेगी, जहां भी ये ऐसी समस्याएं देखने को मिल रही हैं। तो उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी आपने सुना। हम ये चाहते हैं कि आप भी अपनी आवाज़ को बुलंद करिए। अगर आपके इलाके में भी हो सकता है कि हम आपके इलाके की खबर ना दिखा पाए हों, तो हम ये चाहते हैं कि अगर हम वो खबर नहीं दिखा पाए तो आप अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं, आप भी हमें उससे अवगत करा सकते हैं। जो, आ, जो, जो सरकार के जो नुमाइंदे हैं या जो स्थानीय प्रशासन है जहाँ से भी आप ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ के जो, आ, जो अधिकारी हैं वो भी आपकी, आपकी बात को सुन सकें, उनके कानों तक आ, ये बात पहुंचे और हो सकता है कि उस समस्या का समाधान हो जाए। इसीलिए हम लगातार ये मुहिम पिछले पाँच दिनों से लगातार चला रहे थे और आज हम जिस तरीके से लगातार कह रहे हैं कि आज आपकी बारी है, आज आपको बोलना है। आज हम कम बोलेंगे, आपसे ज़्यादा बुलवाएंगे। हम ये चाहते हैं कि आपकी समस्या का समाधान हो, आपको परेशानी ना हो। अवैध खनन एक बहुत बड़ी, एक गंभीर समस्या है, ये बात बिल्कुल सही है। ओवरलोडिंग उससे भी ज़्यादा कहीं हो जाती है, क्योंकि ओवरलोडिंग कई कई जगह से तो ऐसी भी खबरें सामने आई, ऐसी भी हमने खबरें आपको दिखाई भी कि जहां पर गांव के बीच से ट्रैक्टर ट्रॉली ट्रॉलियां जो हैं वो गुजरते हैं और इसकी वजह से भी हादसे का डर हमेशा बना रहता है। कई जगह से ऐसी भी खबरें सामने आई कि अवैध खनन हो रहा है, वहां पर नदी का जो आ, सीना है वो तो छलनी किया जा रहा है, उसकी वजह से ऐसे खो बना दिए गए हैं कि उन खो में बच्चे जो हैं वो डूब जाते हैं। आ, सनौली की बात हम आपको बता देते हैं, जहां पर नदी में इस तरीके से अवैध खनन किया जा रहा है कि वहां पर आठ से दस बच्चे अब तक डूब चुके हैं। आप देखिए कितनी गंभीर समस्या है, कितनी बड़ी चिंता का ये विषय है। तो इसी को लेकर हम चाहते हैं कि आप भी अपनी आवाज को बुलंद करिए।
सोनीपत से राजेश हैं हमारे साथ, हमारे दर्शक। राजेश जी, आप क्या कहेंगे, किस तरीके से आप अपनी आवाज को बुलंद करेंगे?
मैं ये कह रहा जी, आपने ये सवाल कहा ना जी, कोई समस्या हो तो ये हमारे यहाँ बारिश के दिनों में घरों में पानी भर जाता है।
जी जी।
तो ये है ना रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लग जाए ना जी,
जी।
तो ये घरों में पानी आना बंद हो जाएगा, ऊपर बारिश का पानी नीचे चला जाएगा। यदि आप ये समस्या घरों अब की बारी।
बिल्कुल राजेश जी, हमारी जी हमारी कोशिश होगी राजेश जी कि हम इस समस्या को भी जरूर उठाएं अपने इस खास कार्यक्रम Thok Ke Puchenge के जरिए। आ, लेकिन अभी जो मसला है हमारा, अभी जो मुद्दा है वो अवैध खनन और ओवरलोडिंग को लेकर है। अगर आपके इलाके में अवैध खनन और ओवरलोडिंग भी हो रही है तो वो आप हमें बताइए, अगर नहीं भी हो रही है, आपको लगता है सब कुछ ठीक है, तो वो भी आप हमें बताइए। चलिए, लगता है फोन कट गया। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत धन्यवाद। तो आप भी हमें कॉल करिए, आप भी अपनी समस्याओं से हमें अवगत कराइए, जो जनता के नुमाइंदे उनको भी अवगत कराइए, जो जिम्मेदार अधिकारी हैं जिनके कंधों पर इसको दुरुस्त करने की जिम्मेदारी है उनको भी आप उनके उनको उनके सामने भी अपनी बात आप रख सकते हैं।
हेलो।
और अकबरपुर के सरपंच सुभाष जी हमारे साथ मौजूद हैं। सुभाष जी, अकबरपुर में अवैध खनन हो रहा है या नहीं, ये तो आप ही ठीक से कंफर्म कर पाएंगे, लेकिन
हाँ, अवैध खनन हो रहा है जी, कई बार बता भी चुके।
जी देखिए, ये तो बहुत अच्छी बात है आप इस बात को स्वीकार कर रहे हैं, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप इस बात को स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन अकबरपुर के आसपास के जो कई गांव हैं वहां की हमने रिपोर्ट भी दिखाई है कि वहां किस तरीके से अवैध खनन हो रहा है, लोग परेशान हैं।
हाँ
सुभाष जी।
हाँ जी।
जी
हाँ, अवैध खनन हो रहा है सर, पूरा गांव तकरीबन पाँच दस आदमी अवैध काम करे और क्या नाम से सर हम परेशान है, गांव भी परेशान है चीज में।
हम्म। जी तो
ये बात है सर। मैं तो कई बार संज्ञान में डाल दिया था, अपने इंस्पेक्टर साहब को बताया था, वो सर ये देखना, बोला कि ऊँट गाड़ी वाले भरते हैं, सर वो तो अवैध तो सब अवैध ही होते हैं।
जी हम्म। हम्म या, यानी आपकी कोई बात नहीं सुनी गई है।
ठीक है सर। और आ, वो बात हुई थी ना, बोले ठीक है हम आएंगे, वो तो आठ सात दिन हो गए, अब तक तो कोई आया ही नहीं है सर।
हम्म।
बोले आप बीच में आओ, मैं क्यों आऊंगा, मैं तो कंप्लेंट कर ही रहा हूँ, मेरे लिए कि किसी को कुछ भी करो, काम होना चाहिए, अवैध खनन रुक जाए तो बहुत बढ़िया जी।
हम्म।
और सर मैं तो दस साल से सरपंच हूँ, मैं तो पहले अवैध खनन रुकवाया भी था, नदी में कोई काम नहीं होने दिया था मैंने अवैध।
जी।
नदी हो हमारे पंचायत की गोचर भूमि है जी, चालीस पचास किले।
लेकिन सुभाष जी जी सुभाष जी, लोग तो ये भी पूछेंगे ना आपसे कि आप अगर पहले रुकवाने में कामयाब हो गए, आप कह रहे हैं कि आप दस साल से सरपंच हैं, तो अब क्यों नहीं रुकवा पा रहे हैं, इसकी वजह क्या है?
हाँ सर, अब रुकवान की बात ऐसे जी कई बार बता दी वो गांव का कहेंगे भाई हम खुद उठा कोई जगह पे फलाणु उठाओ गांव बाहर गांव का लाके उरे छोड़ दी से लोगों भाई सरपंच यो तो मारूस है मैं गिरवाऊंगा, कई बात आ जाएगी उसमें। तो इनके करा हमने फिर कंप्लेंट करी साहब ने, इंस्पेक्टर साहब से मेरी बात भी हुई थी।
जी। हम्म।
ठीक है सर, उनको मैं बताई थी मौजी कुछ भी करो आप इन्हें रुकवाओ इन्हें धमकाओ,
जी
ये बात थी सर।
बिल्कुल,
ठीक है सर।
बहुत शुक्रिया आपका सुभाष जी हमसे बातचीत करने के लिए। तो सुभाष हमारे साथ मौजूद थे, सुभाष जी जो कि अकबरपुर गांव के सरपंच हैं, और उनका ये कहना है कि उनके इलाके में भी, उनके गांव में भी जमकर अवैध खनन हो रहा है, वो उससे बहुत ज़्यादा परेशान हैं, ग्रामीण उनसे भी ज़्यादा परेशान हैं। और उनका ये भी कहना है कि कई बार इसको लेकर वो शिकायत भी कर चुके हैं, जो, आ, जो, जो नज़दीकी जो थाना पड़ता है वहाँ भी वो गए और वहाँ के जो एसएचओ हैं उनसे भी उन्होंने बातचीत की है, जो इंस्पेक्टर हैं उनसे भी उन्होंने बातचीत की है, लेकिन उनका ये कहना है कि अभी तक इस पर लगाम नहीं लग पाई है। हालांकि वो ये भी दावा कर रहे हैं कि इससे पहले उन्हें इसमें काफ़ी हद तक कामयाबी मिली थी, लेकिन अभी वो चाहते हुए भी इस पर लगाम नहीं लगवा पा रहे हैं क्योंकि उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। लेकिन क्या आप भी परेशान हैं? क्या आपके इलाके में भी अवैध खनन हो रहा है? क्या आपके इलाके में भी ओवरलोडिंग हो रही है? या आपको लगता है कि नहीं, आपके इलाके में इन दोनों समस्याओं में से कोई समस्या नहीं है, आपके इलाके में सब कुछ ठीक है? तो आप हमें वो भी बता सकते हैं। अगर समस्या है तो वो भी आप हमें बता सकते हैं, क्योंकि Janta TV आपकी आवाज़ को उठा रहा है। आज आज हम चाहते हैं कि आप अपनी आवाज़ को बुलंद करें, आप अपनी बात रखें। Janta TV के इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए आप अपनी बात को आगे तक लेकर जाएं और जो आप नहीं कह पा रहे थे, एक मंच हमने दिया है आपको ताकि आप अपनी बात को रख सकें। और जो हम बार बार कहते हैं, जो आपकी रहनुमाई कर रहे हैं, जो आपके नुमाइंदे हैं, उन तक आपकी बात पहुंचे ताकि आपकी समस्या का समाधान हो। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसीलिए यहाँ पर एक मीडिएटर की भूमिका हम निभा रहे हैं, एक मध्यस्थता हम कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले हमने मुहिम चलाई, हमने खनन मंत्री से सीधा जाकर इसको लेकर बातचीत की है। उन्होंने किस तरीके से Janta TV की इस मुहिम को सराहा वो भी आपने सुना। और नारनौल से हमारे साथ मौजूद हैं सुरेंद्र, हमारे दर्शक। सुरेंद्र जी, आप क्या कहना चाहेंगे?
तो ये तो पुराने मंदिर है, खेतानाथ का मंदिर है।
जी।
तो इधर से जो नाला जाते हैं ना, ये शहर का पानी जाता है इधर का, तो ये ये है ना सबने ना रोक रहा है इधर से नाला वगैरह बंद कर रहा है।
जी। हम्म। जी।
हाँ सर जी।
शुक्रिया आपका। नारनौल से सुरेंद्र हमारे साथ थे, लेकिन आप भी अगर कुछ कहना चाहते हैं तो आप हमें कॉल करिए। नंबर एक बार फिर से आपको हम बता देते हैं, zero double one four three two one four three two one, ये हमारा नंबर है, zero double one four three two one four three two one. इस नंबर को आप डायल करें, सीधी बातचीत आप हमसे करें, आप अपनी आवाज़ को बुलंद करें, आप अपनी बात को रखें। अगर आपके इलाके में भी अवैध खनन हो रहा है या नहीं हो रहा है, आपको लगता है कि आपके खिलाफ में, आपके इलाके में खनन तो होता है लेकिन वैध तरीके से किया जा रहा है, यानी कि सरकार की ओर से उनको परमिशन मिली है और इसलिए वो खनन किया जा रहा है, तो वो भी आप हमें बताइए। अगर आपको लगता है कि आपके यहाँ पर ओवरलोडिंग की गंभीर समस्या है, आप इससे परेशान हैं, आपके बच्चे घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं, आप भी अगर घर से बाहर निकल रहे हैं तो आपको नहीं पता कि सड़क पर आप अगर जा रहे हैं, वहाँ से आप रास्ते से गुजर रहे हैं, तो आपको कब कौन सी चोट किस तरीके से लग जाए वो भी अब आपके लिए एक बड़ी चिंता का विषय हो सकता है। तो अगर ऐसा है तो वो भी आप हमें बता सकते हैं, अगर नहीं है तो वो भी आप हमें बता सकते हैं। और साढौरा के सरपंच इमरान खान जी हमारे साथ हैं। इमरान खान जी, साढौरा का तो हमने पूरा हाल बताया है कि किस तरीके से, इमरान खान जी सुन पा रहे हैं क्या आप? क्योंकि ऐसा लग रहा है फोन कट गया उनका। चलिए, बहुत शुक्रिया। ऐसा लग रहा है कि हमारी बात का जवाब नहीं है आपके पास, क्योंकि मुहिम हमने चलाई, आपने देखा भी, और हमारी कोशिश हमेशा ये रहती है कि हम जिस मुहिम को छेड़ें वो रंग लाए, और रंग इसलिए लाई है हमारी ये मुहिम क्योंकि खुद खनन मंत्री ने इस बात का भरोसा दिया है, आश्वासन दिया है कि बहुत जल्द प्रदेश में अगर कहीं पर भी अवैध खनन हो रहा है, ओवरलोडिंग हो रही है, तो उस पर लगाम लगाई जाएगी, उस पर संज्ञान जरूर लिया जाएगा। और इसके साथ Janta TV की इस मुहिम को उन्होंने सराहा, उसकी तारीफ की। फिलहाल इतना ही, एक छोटे से ब्रेक के बाद फौरन लौट रहे हैं।